नमस्कार साथियो स्वागत था आपका अपनी यूट्यूब चैनल S.K.E.G.C.S. पर दोस्तो आज है विटामीन की कुछ important क्यूशन तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेट जरूर करें साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें जिसे आपको हर वीडियो का notification मिलता रही तो पहला क्यूशन है विटामीन A विटामीन A का रसाइनिक नाम क्या है दोस्तो तो विटामीन A का रसाइनिक नाम है रेटिनोल अगला है विटामीन B विटामीन B1 विटामीन B1 का रसाइनिक नाम क्या है दोस्तो तो इसका नाम है थाइमीन अगला क्यूशन है विटामीन B2 विटामीन B2 का रसाइनिक नाम क्या है दोस्तो तो इसका रसाइनिक नाम है राइबो फ्लेविन विटामिन B2 का रसाइनिक नाम है राइबोफलेविन अगला है विटामिन B3 तो विटामिन B3 का रसाइनिक नाम क्या है निकोटिनेमाइड तो इसका रसाइनिक नाम है निकोटिनेमाइड विटामिन B3 का रसाइनिक नाम है निकोटिनेमाइड अगला है विटामीन B5 इसका रासाइनिक नाम है पेंटोथेनिक अमले विटामीन B5 का रासाइनिक नाम है पेंटोथेनिक अमले अगला क्यूशन है विटामीन 6 विटामीन B6 विटामीन B6 है B6 तो इसका रासाइनिक नाम क्या है पाईरी डोक्सिन विटामीन B6 का रासाइनिक नाम है पाइरी डोक्सिंग अगला विटामीन है विटामीन B7 तो इसका रासाइनिक नाम क्या है बायोटीन विटामीन B7 का रासाइनिक नाम है बायोटीन अगला है विटामीन B11 तो इसका रासाइनिक नाम क्या है फोलिक अमले होलीक अमलकी विटामीन का नाम है विटामीन बी लेवन का अगला क्यूशन है विटामीन सी विटामीन सी का रसाइनिक नाम क्या दोस्तों इसका नाम रसाइनिक नाम है एसकार्बिक एसीड विटामीन सी का रसाइनिक नाम है एसकार्बिक एसीड अगला क्यूशन है विटामी डी विटामिन डी का रसेनिक नाम है केल्सी फेरोल विटामिन डी का रसेनिक नाम है क्या है तो इसका रसेनिक नाम है केल्सी फेरोल दोस्तों यह एक्जाम की द्रहस्टी से बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन है इन क्यूशनों से एक क्यूशन आता जरूर है अगला कुछन है विटामीन E तो इसका रासाइनिक नाम क्या है टोको फिरोल विटामीन E का रासाइनिक नाम है टोको फिरोल अगला है, विटामीन K उसका रासानिक नाम है फिलोपीनोन विटामीन K का रासानिक नाम है फिलोपीनोन तो उमीद करते हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ये अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेट जुरूर करे साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लिए जिसे आपको हर वीडियो का नोटिफिकिसन मिलता रहे तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहे थेंक्यू दोस्तों